कंपोनेंट्स ऑफ इकोसिस्टम का दूसरा topic that is called decomposition. Last class में हम लोग प्रोडक्टिविटी के बारे में पढ़े थे। चार एस्पेक्ट्स हम लोग, अ, डिस्कस करने वाले हैं इस टॉपिक में, that is called productivity, decomposition आज हम लोग पढ़ रहे हैं, energy flow and nutrient cycle. ये चार टॉपिक हम लोगों को पढ़ते हैं, पढ़ना है, और ये हम लोग का सेकंड टॉपिक है दैट इज कॉल्ड decomposition. बहुत ही अच्छा टॉपिक है, तो शुरू करते हैं इसको हम लोग और जानते हैं कि decomposition क्या है। बहुत ही इंटरेस्टिंग है और अपने आप में इससे सवाल भी आते हैं, इंपॉर्टेंट सवाल आते हैं, अ, इसलिए हम लोगों को इसको ध्यान से पढ़ना है, राइट। तो देखिए, अगर मान लेते हैं कि अगर कोई भी इस धरती पे सब्सटेंस होता और वो डिकम्पोज नहीं करता तो ये धरती बचता क्या? नहीं, क्योंकि बाय द वे कूड़ा करकट है, पेड़ पौधा गिर गया, वो अगर सड़ता गलता नहीं, डेड ही नहीं होता, तो पूरा का पूरा धरती कूड़ा करकट से भर जाता, गंदगी से भर जाता। तो decomposition मैं मानता हूँ कि अपने आप में एक बहुत ही रिक्वायर्ड प्रोसेस है, और decomposition है जो सब चीज़ को बैलेंस करके रखता है, खराब चीज़ों को डिग्रेड कर देता है, सड़ गल जाता है, ना हो तो धरती पूरा का पूरा स्मेल हर जगह, ये सब बहुत गंदगी फैल जाएगा। तो आइए जानते हैं decomposition क्या है। देखिए, decomposition में होता क्या है कि complex organic matter है। बाय द वे एक पेड़ पौधा है, उसके अंदर से लीफ टूट के गिर रहे हैं धरती पे और लीफ वैसे ही रह जाए, दिक्कत हो जाएगा। तो वो किस चीज़ से बना होता है? complex organic matter उसके अंदर होता है, उसके अंदर लीव्स के अंदर खाना बनता है, ऑर्गेनिक फूड होता है उसके अंदर। तो एक <coughs> complex organic matter है, वो क्या करेगा, inorganic substance के फॉर्म में टूट जाएगा, राइट। जैसे कि carbon dioxide, पानी और न्यूट्रिएंट के फॉर्म में टूट गया। मतलब एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें complex organic matter, अ, मटेरियल जो है inorganic substance में टूट जाते हैं, that is called decomposition. Decomposition के बारे में, अ, और भी डिटेल आगे पढ़ेंगे, बट पहले उसके पहले हम लोग जान लेते हैं कि कौन-कौन से प्रोसेस इन्वॉल्व होते हैं decomposition में। ध्यान दीजिए, decomposition में होना क्या है, complex मटेरियल को सिंपल में टूटना है, कॉम्प्लेक्स को inorganic में टूटना है। तो आइए देखते हैं कैसे टूटेगा। सबसे पहला स्टेप इनमें इन्वॉल्व होगा that is called fragmentation. Fragmentation में होता कुछ नहीं है, यही होता है कि जो बड़े-बड़े मटेरियल्स है, बाय द वे एक पत्ता गिरा, पूरा कंप्लीट पत्ता, कल हमने पत्ता दिखाया था, पता नहीं कहाँ चला गया, तो वो जो पत्ता है, पत्ता है, लीव्स है, वो बड़ा होगा तो उस पर microbes को एक्ट करना मुश्किल होगा, उसको सड़ाना गलाना वैसे एंजाइम्स डाल करके उस पर सड़ता गलता है तो मुश्किल होगा, तो उसको छोटा-छोटा पार्ट्स में तोड़ना जरूरी है। And that process is called fragmentation. Definition जितना भी है वो सारा का सारा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया हूं, वहां से आप डेफिनेशन देख लेना, यहाँ पे डिस्कस नहीं करेंगे, यहाँ पे समझने पे फोकस करते हैं। डेफिनेशन वहां से आप लिख लेंगे और आप अपना पेन कॉपी लिख निकाल लें ताकि नोट्स भी साथ-साथ बनते रहे। मैं हट जाऊंगा इस वीडियो के लास्ट में, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेंगे और नोट्स बनाते चलेंगे साथ-साथ, आपको आसानी होगी याद करने में। Fragmentation में क्या होता है कि जो detritus हैं वो स्मॉलर पार्टिकल्स में टूट जाते हैं। अब ये बात आती है कि ये detritus क्या होते हैं।
देखिए detritus में दो तीन चीज़ें इंक्लूड होते हैं। Detritus मतलब कूड़ा करकट मान लें, जैसे कि लीव्स हो गए, पेड़ों के छाल हो गए, फूल हो गए, और जो डेड रिमेन्स होते हैं एनिमल्स के, एनिमल सड़ गल गया, या फिर इवन इंक्लूडिंग faecal matter. तो ये तीन चार पांच चीज़ें होती हैं, उन सबको मिला करके ही बनते हैं क्या, detritus. अब detritus को ही क्या करना है, हम लोग को तोड़ना है, डिकम्पोज करवाना है। तो वो सबसे पहले क्या करते हैं, जो detritus है, बाय the way एक लीफ है, ठीक है, तो ये क्या करेगा, छोटे छोटे पार्ट्स में, स्मॉलर पार्टिकल्स में टूट जाएगा, मतलब ये ऐसे ऐसे टूट जाएंगे, ये पत्तियों पत्तियां ब्रेक हो जाएंगे, स्मॉलर पार्टिकल्स में टूट जाएंगे। और इस पहला प्रोसेस को हम लोग बोल देते हैं fragmentation. इजी स्टेप है, बड़ा पार्टिकल से छोटा पार्टिकल्स। दूसरा है leaching. Leaching में होता क्या है कि जो उस लीफ की ही एग्जांपल से चलते हैं, लीफ में जो organic मटेरियल्स हैं या फिर उसके अंदर जो water soluble inorganic nutrients जो हैं, जाहिर सी बात है कि कोई भी एक बाय the way leaf है उसमें ऑर्गेनिक inorganic दोनों मटेरियल्स रहेंगे, तो water soluble जो inorganic nutrients हैं वो सॉइल horizon में चला जाता है लीच आउट होकर के, ठीक है। तो इस प्रोसेस को हम लोग लीच आउट होना मतलब उसमें से छन करके, उसमें से निकल करके, और सॉइल horizon आप पढ़े होंगे उसमें जाकर के एक्यूमुलेट हो जाता है, राइट। और इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं leaching. अब देखिए छोटा छोटा पार्ट्स में टूट गया, inorganic nutrients था वो नीचे सॉइल में चला गया है, decomposition हो रहा है। तीसरा स्टेप है that is called catabolism. Catabolism में क्या होता है, जो bacterial और fungal enzymes होते हैं वो क्या करते हैं, वो detritus पे एक्ट करते हैं। यहाँ पे एग्जांपल से देखिए, बाय the way detritus है, ठीक है, ये कूड़ा करकट है, यहाँ पे बैक्टीरिया और फंगल का एंजाइम जो बाय the way ये बैक्टीरिया है, ठीक है, ये बैक्टीरिया है, तो यहाँ से बैक्टीरिया से एंजाइम निकलता है और इसके चारों तरफ एक्ट करता है, है ना, बैक्टीरिया के चारों तरफ ये लगता है और इसको क्या करता है, simpler inorganic substance में तोड़ देता है। तो कभी भी बैक्टीरिया और फंगल फंगस जो होते हैं उस वो nutrients को डायरेक्ट इंटेक करके उसको नहीं तोड़ते हैं, वो अपना एंजाइम उस पर डालते हैं, एंजाइम्स की मदद से वो ब्रेक डाउन हो जाता है, उसके बाद फिर एब्जॉर्ब कर लेते हैं, इसलिए बोला जाता है absorptive mode of nutrition bacteria और फंगस में, ठीक है। ये सिंपल inorganic substance में टूट गया, ठीक है। देखिए तोड़ना फोड़ना जारी है और इस बीच में आता है अगला step that is called humification. Humification में क्या बनेगा, humus. Process of forming humus is called humification. अब humus बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग बहुत बचपन से सुनते आ रहे हैं कि humus सॉइल के लिए इंपॉर्टेंट होता है, फर्टिलिटी बढ़ाता है, कैसे बढ़ाता है, ये बेहद इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। देखिए पहले बात लेते, जान लेते हैं कि humus का नेचर कैसा होता है, कैसा होता है। तो भैया देखिए, humus जो है वो डार्क कलर का एमॉर्फस सब्सटेंस होता है। एमॉर्फस सब्सटेंस उसको बोलते हैं, मतलब कि उसका जो पार्टिकल्स है वो फैले हुए रहते हैं, अरेंज्ड नहीं रहते हैं। बाय the way देखिए, अगर इस तरीके से पार्टिकल्स अरेंज्ड हैं एक लाइन में तो इसको हम लोग बोल देते हैं क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर। लेकिन अगर किसी का पार्टिकल्स ऐसे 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 फैला हुआ है, मतलब कोई स्ट्रक्चर नहीं बन रहा है, तो अनऑर्गेनाइज फॉर्म में है, तो वैसे स्ट्रक्चर को हम लोग बोल देते हैं एमॉर्फस सब्सटेंस। तो humus जो होते हैं डार्क कलर एमॉर्फस सब्सटेंस होते हैं, जो कि नेचर कैसा होता है उनका, कोलॉइडल। अब देखिए, और इसी नेचर के चलते इनका जो बोलते हैं ना कि फर्टिलिटी बढ़ा देते हैं, देखिए कैसे बढ़ाता है। आपको पता होगा कि कोलॉइडल सब्सटेंस जो होते हैं कोलॉइडल सब्सटेंस होते हैं वो उसमें जो पार्टिकल्स होते हैं वो सेटल डाउन नहीं करते हैं। एक कंसेप्ट आपने पढ़ा होगा बचपन में। तो होता क्या है कि बाय द वे ये हमारा, अ, मान लेते हैं कि इस एक, एक बीकर है, इसमें हम लोग को, अ, ले लेते हैं humus, ठीक है। तो humus के अंदर जो भी फर्टिलिटी फैक्टर होगा, बाय द वे उसके अंदर जो, अ, सॉल्ट्स होंगे, जो nutrients होंगे, वो सब फंसे हुए रहते हैं, वो नीचे सेटल डाउन नहीं करते हैं। तो इससे होगा क्या कि बाय द वे अगर सारा का सारा nutrients एक सॉइल के अंदर सेटल डाउन होकर के नीचे चले जाए, ज़मीन में चले जाएंगे, तो स-, जो हमारे प्लांट्स हैं वो इनटेक कहाँ से करेंगे, है ना। इनटेक करने के लिए ज-, ज़रूरी है कि जो हमारा nutrients इसके अंदर सॉइल के अंदर फंसे हुए हैं वो ज़्यादा नीचे ना जाएं, सरफेस पे ही तैरते रहें। और यही काम होता है humus को। Humus क्या करते हैं, जो हमारा इंपॉर्टेंट nutrients होता है प्लांट्स के लिए उसको बांध करके रखते हैं, उसको बांध करके रखते हैं, रखते हैं ताकि प्लांट्स आसानी से इंटेक कर दें। नीचे सेटल डाउन कर जाएगा तो वो इंटेक करना फिर प्लांट्स के लिए मुश्किल हो जाएगा और सॉइल इनफर्टाइल हो जाएगा। तो यही कंसेप्ट है, अ, क्योंकि, अ, चूँकि इसीलिए humus जो होते हैं वो इतना फर्टाइल होते हैं, nutrients को बांध करके रखते हैं। दूसरा होता है कि ये रिजर्वायर फॉर न्यूट्रिएंट, ये अभी डिस्कस किए थे कि ये nutrients को रिजर्व करके रखते हैं ताकि सॉइल को, ताकि प्लांट्स को इंटेक करना आसान हो। That is called humus is very important factor. Um, एक, अ, लास्ट हमारा प्रोसेस है दैट इज कॉल्ड mineralisation. अभी आपने हम पढ़ा कि humus को, humus जो है वो जल्दी बैक्टीरिया वगैरह के द्वारा भी डिग्रेड नहीं किए जा सकते हैं। रीजन बिहाइंड कि ये बहुत ही कॉम्प्लेक्स नेचर का होता है, इनका स्ट्रक्चर बहुत कॉम्प्लेक्स होता है और बैक्टीरिया फंगल एंजाइम जो भी होते हैं वो आसानी से इसको डिग्रेड नहीं कर सकते हैं, इसलिए बोलते हैं it's tough to digest, it's tough to degrade. But still कुछ बैक्टीरियाज होते हैं, कुछ microbes होते हैं जो थोड़ा बहुत इसको डिग्रेड कर देते हैं। और इसलिए मैंने लिखा है कि humus जो है अगर सम microbes के द्वारा inorganic nutrients के फॉर्म में तब्दील होता है, इस प्रोसेस को हम लोग बोल देते हैं mineralisation. और इस तरीके से सारा का सारा प्रोसेस कंप्लीट होता है, कंप्लीट decomposition कंप्लीट हो जाता है। Decomposition के बारे में और बात करेंगे हम लोग थोड़ा। देखिए decomposition जो होता है वो मेनली दो फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। Decomposition के एक तो एरोबिक प्रोसेस है, ऑक्सीजन होना चाहिए decomposition के लिए। दूसरा में detritus का नेचर भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और दूसरा, दूसरा फैक्टर, तीसरा फैक्टर बोल सकते हो टेम्परेचर। तो मेनली detritus का नेचर और टेम्परेचर दो इंपॉर्टेंट फैक्टर है इस रेट ऑफ decomposition को कंट्रोल करने के लिए। आइए देखते हैं कैसे। मान लेते हैं कि detritus जो है, जो detritus है, जो कूड़ा करकट है, वो, आ, उसमें, आ, काइटिन और लिग्निन है। आप पढ़े होंगे काइटिन और लिग्निन के बारे में। ये टफ मटेरियल होते हैं, जल्दी डाइजेस्ट नहीं होते हैं, कॉम्प्लेक्स होते हैं। तो अगर detritus ज़्यादा काइटिन और लिग्निन का भरा होता है, बना हुआ है, राइट, तो वो जल्दी से डिग्रेड नहीं करेगा। तो ये detritus का नेचर है। तो कैसा detritus जल्दी डिग्रेड कर जाएगा? जिसमें नाइट्रोजन होंगे, जिसमें water soluble complex होंगे, जो water soluble sugar होंगे, कार्बोहाइड्रेट्स होंगे, जो आसानी से डिग्रेड कर जाएं। तो ऐ-, ऐसे detritus आसानी से डिग्रेड कर जाएंगे। टेम्परेचर सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर आता है। अगर detritus और टेम्परेचर में भी एक फैक्टर को चुनना हो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कौन है, तो टेम्परेचर आएगा। टेम्परेचर इसलिए कि हाई टेम्परेचर जो होता है, मॉइस्ट टेम्परेचर जो होता है, वो decomposition में हेल्प करता है। वहीं जो अगर टेम्परेचर कम है तो वो decomposition के रेट को स्लो कर देते हैं। एक टर्म आता है that is called nutrient immobilisation. इससे क्वेश्चन आता है। न्यूट्रिएंट इमोबिलाइजेशन क्या है कि देखिए, बाय द वे अगर एक ऐसा नेचर है, ऐसा detritus है जिसमें कि काइटिन लिग्निन भरे हुए हैं, टेम्परेचर बहुत कम है, एनारोबिक कंडीशन है, तो इन केस में क्या होगा, उसका decomposition बहुत टफ होगा। तो ऐसे केस में न्यूट्रिएंट जो होते हैं वो फ्री नहीं हो पाते हैं detritus से, उसी में फंसे हुए रह जाते हैं और इसी प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं न्यूट्रिएंट immobilisation. मतलब न्यूट्रिएंट जो है वो इमोबिलाइज नहीं किया, वो उससे निकल नहीं पाया। तो एक क्वेश्चन पूछा गया था कभी आ, कोई भी नीट वगैरह में कि which process leads to nutrient immobilisation, मतलब न्यूट्रिएंट immobilisation से क्या होगा, तो आंसर जाएगा कि it leads to the buildup of organic matter, मतलब organic matter उसी में एकुमुलेट हो जाते हैं, बिल्टअप हो जाते हैं, वो फ्री नहीं हो पाते हैं। तो इस तरीके से ये हमारा चार जो पांच स्टेप है उसमें decomposition कंप्लीट होता है। और इससे रिगार्डिंग कुछ भी आपको अगर डाउट होगा तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं उसको रिप्लाई कर दूंगा। डेफिनेशन सारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखा हुआ है, वहां से आप डिस्क्रिप्शन लिख लेना, नोट्स बनाते चलना, आपको हेल्प होगा रिवाइज करने में। बाकी स्क्रीनशॉट ले लेना, मैं साइड में हट।